हुक्मी होवन यकार हुक्म न कहा जाई हुक्मी होवन जी हुक्म मिलेवड आई हुकमी उत्तम नीच हुकम लिख दुख सुख पाईये एक ना हुकमी बखसीस एक हुकमी सदा भवाईये हुकमें अंदर सब को बाहर हुकम ना कोई नानक हुकमें जे बुझ हैं कहों मैं कहें ना कोई मनुख एक परमात्मा दे विचकार जो पाल है जो दिवार है वो जूट दी है वो कूर दी है उस कूर दी दिवार नू केवें तोड़िये क्यू सचे आरा होईए क्यू कूरै तोटै पाल मनुख दी मन्जिल सच है मनुख दी चाहत सच है मनुख दे प्राणा दी प्यास सच है मनुखदा भविश सच है और अगर भविश सच ही है प्राणांदी चाहत भी सच है ता बाधा की है फिर रोक की है रोक है कूड रोक है जूट चाहत सच दी है तो फिर जूट रोक की सतरा हो गई कूड बाधा की सतरा मन गया दरसल चाहत सच दी जरूर है पर कशिश जूट दी भी है प्राणांदी च प्यास सच दी जरूर है पर असर पूड दा भी है इसे नूँ कैनन के मनुख दुबदा दीच जीमदा सच दी चाहत दीच जीमदा कूड दी कशिश दीच जीमदा सच दी प्यास दीच जीमदा जूट दी असर दीच जीमदा जीवन दो पासे हर विक द्रागब होंदा पिंज समझो एक पैर अग्गे रखया एक कदम पिच्छे रखया मनुख उत्थे दा उत्थे रिया प्राणा विच सच दी प्यास ने अग्गे जानते मजबूर की था कूड दे असर ने फिर पिच्छे खिच्छे सच दी तडप अग्गे ले गई कूड दी कशिश पिच्छे ले गई निरंकार दा रस अग्गे ले गया संसार दा रस पिच्छे ले गया आत्मा दे रस ने अग्गे जानते मजबूर की था शरीर दे रस ने फिच्छे खिच्के सुट देता इस तरह मनुख दी जिंदगी दुबदा देच बिती तोंदी ये दुबदा दा मतलब दो पासे दी धामना दो पासे दी भटकना तो मन्जिल मनुख दी सच है पाउचन मनुख ने सच तक है बाधा कूड है इस कूड दी पाल नूँ इस कूड दी कंद नूँ के में तोड़िए क्यों सच आरा होई ये क्यों कूड तुटे पाल समुच्ची मनुखी जिंदगी दा पे आहम प्रशन है सब तुम पेला प्रशन है जिसनों साहिव श्री गुर्णानक देवजी महराज अपनी बाणी द्वारा खड़ा कर देगा समुच्ची मनुखतादा जद ए सवाल है तो जवाब भी कोई अजीम चिंतक ही दे सकते इस दा जवाब भी कोई ओ दे सकता है जो जूट दे असर तो बचके सच तक पहुंचे आओए इदा सही मैने अजी जवाब भी हो दे सकता है जो सरीर दे तल तो उच्चा उठके जमीर दे तल ते पहुंचे आओए तो सवाल ते बहुत वड़ा है कि मैं सच्यार होईगी क्योंके प्रमात्मा जे सच है तो सच विच सच्यार ही लीन हो सकता है पुड़े यार लीन नहीं हो सकता है क्यों एक रब्वी नियम है सजाती मेल हो सकता है विजाती मेल नहीं होंगा रोशनी विच रोशनी समा सकती है पर रोशनी ते अंधकार दा कोई मेल नहीं सुगंधी विच होर सुगंधी मिलाई जा सकती है पर सुगंध ते दुरगंध दा कोई मेल नहीं दुद विच होर दुद मिलाया जा सकता है पर दुद ते शराब दा कोई मेल नहीं कुँके दुमें विजाती नहीं शिराब ते दुद दौमें विजाती ने तो सच ते कूड दौमें विजाती ने सच विच सच्यार ही लीन हो सगदा है पुड़ियार ने सिर्व मनुखने सच्यार होना है ति सच्यार होन दिया ही परतीत हो जानदा है ति मैं सच तक पहुंच गया मैं मनजल नो छो ले सच दा मिलन हो गय सच दा मिलन परम बिश्राम दा मिलन सच दा मिलन परम अनन्द दा मिलन सच दा मिलन जीवन दे मूल दा मिलन सच दा मिलन खुशी दा मिलन सच दा मिलन जिस विछ जनम ने जिस विछ मरन ने और सच दा मिलन परकाश दा मिलन है, सच दा मिलन खेड़यान दा मिलन है कूड दुख है, कूड कलेश है, कूड गिप्ता है, कूड केवल कलपना मातर है कूड स्वपन है सच हकीकत है सच वास्त्विक है कूड ते केवल स्वपन है लेकिन स्वपने दी अपनी महानता है स्वपना भी मनुक देते अपना असर छोड़ता है इस वास्ते कोई वास्त्विक जीवन बतीत करदा है कोई स्वपन जीवन बतीत करदा है कोई हकीकत देच जीवन दा है कोई स्वपने दी दुनियाच खौब दी दुनियाच जीवन दा है खौब चाए है उस दे अपनी हस्ती है फिर भी कूर है फिर भी चूट है तो खौबान दिछ जीन वाला छूटा ही है खौबान दिछ जीन वाला मिठ्या जिन्दगी बतीक कर दाई तो सच्चयार होना है ताहीं सच्दा मिलन नसीब हो सक है तो सद्गुर्फ फ्रमान कर देने क्यों सचयारा होई ये केमे सचयार बने क्यों कूडे तुटे पाल जूठ दी पाल केमे तुटे उत्तर हुकम रजाई चलना नामिक लिखे आना हुकम दी रजाविच चलना हुकम दी परसंता दिश चलना हुकम नो मन के चलना किड़े हुकम नो मन के चलना किस हुकम दी रजा दिश चलना जो नाल लिखे आए नियम प्रभूदा मनुखदे नाल लिखे आए ज्यादा बोलेंगा मन खिड जाएगा ज्यादा खामेंगा रोगी हो जामेंगा ज्यादा सोचेंगा दिमाग पे बोज पह जाएंगा ज्यादा फिकर मंद और चिंतामा दिछ जीवेंगा तवाजन खो बैठेंगा एक यसी रोज वेखेंगा दुख की है नियम दी उलंगना हुकम दी उलंगना सुख की है हुकम दी पालना करना नियम दी पालना करना दुख परमात्मा दी तरफों कोई दित्ती होई करोपी नहीं सजा नहीं बलके खुद नियम दी उलंगना करना पाल लए इस वास्ते परमात्मा ते द्यालू है कोई जालम ही सजा दे सकता है कोई कठोर ही सजा दे सकता है चित कठोर कीते बिना किसे जनू सजा नहीं दिती जा सकता किसे जनू दुख नहीं दिता जा सकता जद कोई दुख भोगदा है दुख भोगण दी जुम्मेवारी उस दी स्वेम दी गए उस दी अपनी होगए दुखदा मतलब नियम दी उलंगना जित्थे कोई शरीरक पीड़ा दा जनम हो गए मानसिक पीड़ा दा जनम हो गए समलो थे हुकम दी उलंगना हो गई और मनुख हुकम दी उलंगना कर सकता है इस तरह दी खुल परिपूरन परमात्मा ने दे रखी अगर इतनी खुलवी नहीं रिती ते सिर्फ मजबूरी हुकम मनना ही है ते हुकम नो मन कहीं जी मना है तो फिर उपदेश संदेश देन दी भी कोई लोड नी के ऐ बंदे तू प्रभूदा हुकमन उच दे हुकम देश जी उदी रजा देश जी अगर रजा तो उल्ट मनुख जी ही नहीं सगदा तो रजा देश चलन दा उपदेश दे में नहीं है हुकम नो मनुख रद ही नहीं कर सगदा तो हुकम देश चलन दा उपदेश की में नहीं रखदा और इही मनुख दी महानता है कि हुकम दी पालना भी कर सक्दफ़े रजाद एच भी राजी रह सक्दफ़े रजातों उल्ट भी चल सक्दफ़े रजाद एच चलनल मनुखनू सुख मिल्रे और पर्भुदी एइ रजा है कि जीव सुख भोगन जीव अननद मानद जीव परसं रें जीव खिडे रहे पर जहुन नियम दी उलंगना कीती है यह प्रभूदी रजा नई है यह उस दी चाहत नहीं है लेकन उसने खुल दिती है यह उस दी दया correspondence यह उसदी बक्षिश है यह उस दी रह्मत है जैसे नियम दी उलंगना होई जैसे मनुख अक बंद करके वी चल सकता है, अखां खोलके वी चल सकता है। और अक बंद करके चलेगा ठोकर खाजाएगा। गिरेगा चोटां लगने। और जद चोटा लगन जखम पाँचन ते गिला करे प्रभू ते में ठोकर खागें तो प्रभू ऐसा कैसे दा है तो नियम दी उलंगना कीती है अक खोल के चलना से वेख के चलना से साहे गुर्वन साव जी महराई दी बानी दा बड़ा सुंदर इकवा कै कि कबीर मन जाने सब बात जानती ही आउगन करे काहे की कुशलाग हाथ दीब कुवे परे मनुख दे हथ देच बुद्धीदा दीपक प्रभू ने पकड़ा देता तो इस रोश्नी देच अपना जीवन बतीत कर पर जे हुन मनुख आख बंद करके चले इस रोश्नी नो वेखे इना ठोकर खा जाए गिर जाए इस जिम्मेवारी प्रभू देने नहीं है गुर्णानक देवजी माराईदा फर्मान आपे दोस्न देई करता जम कर मुगल पठाया करते पुरक ते कोई दोस्न नहीं हाँगा प्रभू ते कोई दोस्न नहीं हाँगा जीव जद नियम्दी उलंगना करदा है तो दुख भोगन दे कोई ना कोई कारण वसीले पैदा ही हो जाएदा मनुख नो दुखी हो नहीं पैंदा है मनुख नो विबता सहेड नहीं पैंदेगी तो सुख प्रभूदी रजा है प्रभूदी चाहत है प्रभूदी मंग है प्रभू पे चांद है जीव सुखी रही है पर रजा तो मनुख उल्ट चले या हुकम तो मनुख उल्ट चले या नियम्दी उलंगना कीती तो सिवाए दुख तो और कुछ नहीं है असी देख दें हम कि सड़क ते चलन वाले यां वास्ते बकैदा ट्रैफिक नियन रस्ते दे चलन दे नियन निर्धारत कीते गएने वो महजिस वास्ते कीते गएने पिर टकराऊ ना हो गए किद्रे खामा खाई किसी दी जान ना चली जाए और कोई मनुख ए आखे और दावे ना लाखे कि मैं चलना ते सड़कते है नियम दी पालना नहीं करने मैं ट्रैफिक रूल दी पाबन भी नहीं रखने गिरेगा चोट खाएगा उस जिन्मेवारी गिरन वाले दी नियम ते बन चुटे तो प्रभू ने भी संसार देच जीवन मूँ चलान दे नियम बना रखे नियम की ने ओ धर्म गरंथा दी बाने प्रभू दे नियम महापुर्शा दे उपदेश पे अकाल पुरुख दे नियम ओ गाहे बगाहे दस दे रेंदे ने जिन्दगी दे नियम ए जीवन दे नियम ए और जित्थे नियम दी उलंगना कीती सुआए दुख तो होर कुछ नहीं होगे सुआए विक्ता तो होर कुछ नहीं होगे उसे नियम नो गुरुनानिक देवजी महराद हुकम कहने ऐ बंदे उस दा ए हुकम तेरे नाल लिखे तो अखांदा गल्ट इस्तमाल करेंगा और ज्यादा इस्तमाल करेंगा अखां रोगी होंगे तू जबान देच मिथ्या वाक रखेंगा रसना मेली हो जाएगे तू किसे वास्ते मुश्कलां पैदा करेंगा स्वेम मुश्कलां जिस जिन्दगी विदीद करनी करेंगे ते प्रभू ने इस धंगदा नियम बना रखे है जैसे धरती नो एक बीज देई है ओ बीज अनंत गुणा होके वापस आउंदा है अटल नियम बीज चाए चाए चंगा बोई है ते चाए माड़ा बोई है चाए किसे जरीले बूटे दा बीज बोई है ते चाए किसे अम्रत फल देन वाले फलदार द्रखत दा बीज बोई है एक बीज अनंत बीज होके परफल द्रखत बोयाया एक दाणा अनंत दाने होके वापस आउंदा हूबहु करम चाहे शुब करिए चाहे अशुब करिए पिए अनंत गुणा होके वापस आउंदा है किसे नो सुख दिता है अनंत गुणा सुख वापस आंदा है किसे नो हसाया है हासयान अलजोली भरजंदी है किसे नो तुँ एक फुल पेट कीता है समच्चे रस्ते दिछ फुल बिच जान देना है पर याद रख, तो किसी दे रस्ते दिश सिर्फ इक कंड़ा रखे है, زिन्दगी दी हर राध इस कंड़ेयां तो बञाहuted और और कुछ नहीं मिलेगया। तो सिर्फ एक रोडा ही किसी दे रस्ते दिश रखे है, उने जिद्र जामेगा रोड़यां ती चलना पहुएक। जगत नों जो पुछ देई है वापस सामदा है अनंत गुणा होके वापस सामदा है बस अणियम है दुखनाल चोली परियुए सडी तो जगत नों दुख दिता और Hem अंजवानाबल परियु यह सडी अक्षट किसेनों रोणते मझबूर कीताओ लोगर एक आलम दा केना है माना कि इस जमीन को नंगुलजार कर सके कुछ खार कम ही कर गए गुजरे जिधर से जित्थो लंगे हैं ये ठीक है कि समुची धरतीनों गुलिस्ता नहीं बना सके पर जित्थो लंगे हैं कंडे जरूर हुँजे रहे पत्थरानों जरूर चुणे हैं ताके लोग की असानी नाल रस्ते आनों अबूर कर सकन तो जो किसे दा रस्ता आसान करदा है उस मनुखदे अपने रस्ते आसान हो जाँगे और जो किसे दा रस्ता मुश्किल करदा है चारों पासे सवाय मुश्किलां दे उस दी जिन्दगी रिच और कुछ नहीं होंदा साइब पिन एह हुकम तेरे नाल लिख्या है हुकम रजाई चलना नाने के लिख्या नाल एह हुकम तेरे नाल लिख्या है इसनों तु मन भी सकदा इसनों तु ठुकरा भी सकदा नियम दी तो पालना भी कर सकता है नियम दी तो उलंगना भी कर सकता है और एक गल सपष्ट है अगर नियम दी उलंगना मनुक करही नहीं सकता ते नियम दी पालना करना उस दी मजबूरी होगे तो नियम पालना करना दा उपदेश देना व्यर्थ होगे फिजव लोगे इसलामी साहित दें अंदर एक बड़ी सुन्दर गाता है हजरत अली पेगंबरी पुर्श मुहम्मद साहब नो कुछरे में दस्त बसता हजरत कुछ मेंवी कर सकदा या सब कुछ खुदा करदा है अल्लह करदा है मुहम्मद साहब बड़े दूर द्रिष्ट और अकसर पेगंबरी पुर्श बड़े बारीक भी नहीं दे दे उन्हेंने किया अली जी मैं शबद प्रमान दे रहा ही बोल के तेनु समझान दी कोशिश की थी नहीं समझ सकने मेरे बोल तेरी बुद्ध दी पकड़ देच नहीं आनगे इस वास्ते मैं किसे वकट तेनु प्रतक्ष प्रमान दे रहीं समझावांगा हजरत अली हथ जोड के कैन लगा बेप्यास मेंनो हुन है पानी भी हुन पिला प्रशन मेरे प्राणा चो हुन निकले है कुछ मैं भी कर सकदा या सब कुछ खुदा करदा भतानी ये प्यास पिर रवे या ना रहे इस वास्ते इस दी पूरती हुन करो उने ही मैंनो समझाओ तो महम्मद साहब कें लगे अली तू अपना एक पैर जमीन तो उठा ले चुक ले एक दम सज्जा पैर हजरत अली ने जमीन तो चुक ले महम्मद साहब कें लगे तो दूसरा भी उठा दूसरा पैर भी जमीन तो चुक मजबूर हो के अली कें लगे ते नहीं हो सकता मैं सिरफ एक पैर ही जमीन तो चुक सकता दूसरा नहीं महम्मद साहब कें लगे जितनों दूसरा पैर चुकना होए फिर तेनों की करना पैएगा तो हजरत अली कें लगे फिर जड़ा चुके होया मैं सज्जा पैर है उन्हों रखना पैगा जमीन ते ताई में खबा पैर दूसरा पैर चुक सकांगा अली ये तेरे सवाल दा जवाब है ये तेरे प्रशन दा उत्तर है दस्त बस्ता ली कें लगे मैं नहीं समझे है तो महम्मद साहब कें लगे तू एक पैर चुकन दी सुतंतरता रखदा है जमीन तो चुक सकदा है खोल ले और तू सज्जा पैर चुके है पर तू चांदा ते खबा पैर भी चुक सकदा सी जरूरी नहीं के सज्जा पैर जमीन तो चुकना सी खबा भी चुक सकदा सी पर जे एक दफा सज्जा पैर जमीन तो चुकले आ उसे वकत खबा पैर चुकन आउखा हो जानदे आई मनुक तो शुब कर्म भी कर सकदा है अशुब कर्म भी कर सकदा अली पर जे एक दफा अशुब कर्म दी चौन कर लई फिर शुब कर्म करना अुभा हो जाएगा और यह उन यह उसकद है जट अशुब कर्म गा पर तु रख देंगा ताई शुब कर्म कर सकेंगा वरना नहें कर्म करनदी तेरी सुतन तरता है फल खुदा दे हाध फेचे फल हध अल्ला दे हाध तчи तूं ए आखें बीजते में बोधता है, फल मैं नहीं खाना, फल तेनू खाना ही पाएगा। फल अपनी जोली देच तेनू रखनाई पैगा कर्म योगी शुरी कृषन जी दावी ऐसा ही कहना है ऐ अरजन कर्म तेरे हतेच फल मेरे हतेच हिंदुस्तान दे तमाम रेवरी पुर्शान दा एही कुछ कहना ते कर्म कर्ण दी पूरी ऐ मनुख तेरी सुतंतरता है गुरुनानिक दी सिक्षा दिक्षा भी एही है उदम करें दियां जीवतौं कमावदे आसुक भुंचे भ्यावदे आतौं प्रभु मिल नानिक उतरी च इसलब जंत उन्द कर तो गया है दा मतलब है उतन कर्णदी समरता मनख देखोल है और आलस हुण दा टंग य वि मनख देखोल है मनुक उदम भी कर सकते हैं मनुक शुब करम भी कर सकते हैं मनुक अशुब करम भी कर सकते हैं मनुक अख्ञां खोल के भी चल सकते हैं मनुक अख्ञां बंद करके भी चल सकते हैं तो दुख की है नियम दी उलंगना नियम दी सूज नहीं नियम दी समझ नहीं प्रभूदी देन दी समझ नहीं और जद नियम दी समझ नहीं ते मनुख नियम दी उलंगना करे दुख जोली दिछ पह जाँ जद भी मनुख कोई दुखी है उनू इतने ही समझ लेना चाहिए किदरे मेरे कुल हुकम दी उलंगना ह जिस तरह किसी देश दा राज पर बंद चल दाया ति राज सी कानून नियम बणा देदे जाने पर मनुख उस नियम दी उलंगना भी कर दाया फिर राज डंद मिल दा से कानून उसनों सदा दें दी गानून दी दृष्टी रेच ओ मुझरम हो दाया इस तरह प्रभू ने नि चिन उसे वकत दुख उस दी चोलिच पह जानदा है प्रभू अपनी तर्फों बिल्कुल निर्लेप है तटस्त एक पास से बैठा वेखे वक्थ ठिके न तो साइब के दर हुकम रजाई चणना नामिक लिखेया ना उस हुकमी दी रजाद चलना केड़े हुकम दी रजाद चलना जो हुकम नाल लेखे हो या है बस रजाद चल दे आईँ जूट दी कंद धै जूट दी पाल तूट जाद मुनुक सच्यार हो जांदा है सच दिलीनता हो जांदिए वो हुकमी जद इतना वड़ा है तो उस दे हुकम देच की कुछ हो रहे है कुदरती गल है जद हुकमी वड़ा है तो उस दा हुकम भी बहुत वड़ा हो जद ओ आप वड़ा है तो उस दी मर्यादा भी बहुत वड़ उस्ते हुकम देच की कुछ हो रहे है जगद गुरु बाबा फर्मान कर देने हुकमी होवन आकार हुकम न केहा जाए उस दे बनाय हुए नियम दे मताबक ही आकार बन दे आकार खंडां ब्रहमंडां दे ग्रै निशत्रां दे पाकार पहाड़ां दे द्रयावां जीलां ते सादरां दे पाकार पशु पंखियां दे कीडे मकोडेयां दे बनसपती दे और मनुस दे सब कुछ होकम देच याँ भावे अजो के समें दिच विग्यान अपनी चर्म सीमा ते पहुचे है लेकन विग्यान नू अजे खून बनान भी जाच नहीं हाई भोजन तो खून के में बन रहा है रोटी तो खून के में बन रहा है इस दी सूज समग अजे तक विग्यान नू नहीं आ सकी इस वास्ते बंदेयां दा खून कड़के बोतलां दिच भरके अस्पतालां दिच रखना पर गलते बिलकुल मामूली जीवन विग्यान बना सके आत्मा विग्यान बना सके इस दाते खाब भी नहीं लेना चाहिए दा विग्यान ते खून भी नहीं बना सके भोजन तो खून के में बन दा है इस सेंस दी समझ तो परे है इस विग्यान दी समझ तो परे है और गल बिलकुल मामूली हलांके श्रीर दिस जो भोजन जानदा है वो ही भोजन खून बन दा है जो अन पाणी असी खांदे हैं एही खून बन दा है सारा अन पाणी विग्यानक देगों रख दो आखों किसे आले नाले सुनों बना अजे विग्यान भी पकड़तां के गल परे है तो मनना पैगा सब कुछ उजदे हुकम देच की कुछ हो रहे हैं साहिव गुरुनानक देवजी महराज इस दूसरी पौड़ी देच विस्थार सेर जिक्त कर देने हुकमी होवन आकार हुकम न केहा जाए जितने शरीर ने जितने वजूद ने जितने आकार ने सब मर्यादा दिच बने ने सब हुकमी दे हुकम दिच बने ने और किसे थावी भुल ने किसे थावी कमी ने हर वस्तु अपने आप दिच पूर्ण है चैपहाल ने नदी नाले ने सागर ने ग्रेन चत्तर ने कीडे मकोडे ने पशू पंखी ने हर वजूद अपनी थांते अपने विच संपूरन है, मुकम्मल है सो जितने आकार ने प्रभूदे बनाये होए हुकम द्वारा ही बने साहिब के दिन हुकम न केहा जाई हुकम इतना वड़ा है कि निक्की जबान नल केहा ने जा सकता उस प्रभूदी बनाई मर्यादा इतनी लंबी इतनी महान है कि छूटी ज़िए जबान नल कथन करनी बहुत ओकी, बहुत ओकी मूल गल इस पॉड़ी दिच ए है कि सब कुछ हो रहे है कीता नहीं जा रहे है एक मनुक रेल दिच सफर कर रहे है उन्हें बक्सा ते बिस्त्रा भी अपने सिर दिच दे रखिया है नाल बैठे साथी पुछ देने ऐसा क्यों सिर दिच दे तुम बोज क्यों चुके है कहिंदा है मैं चाना रेल दिच दे वजन ना हूँ पर इन्हों कौन दसे जिस रेल दे तुम बैठे है को समान दा बोज भी उसे ही रेल दिच दे है मनुक पुलेखे करके कह रेंदा है मैं कर रहे है मैं कर रहे है करता भाव अपने विच्चों पैदा कर लेंदा है वरना सब कुछ हो रहे है कीता नहीं जा रहे है जो सब कुछ हो रहे है इन्हों समझ लेना ही धर्म है इन्हों समझ लेना ही पगती है इसन्हों समझ लेना ही रुहानियत है जो कुछ हो रहे है इसनों न समझना कि अपने करते भावनों पैदा करना बस एही अधर्म है एही भुल है एही गल्पी है साहिव के निनों हुकमी इतना वड़ा है कि उस दा हुकम आख्या नहीं जा सकता हुकम न के हाज आई फिर वी सद्गुर चलो रसना छोटी से गल छोटी से तो चलो प्रभूदी छोटी गल दाजिकरो वे पूरी नहीं तहां फिर वी कुछ उस हुकम बारे विचार तो सद्गुर बस देने हुकमी होवन जी हुकम मिले वड़याई जितने जीवने प्रभू दे बणाये होए हुकम देच ही बणेने होधी बणाई होई मरियादा देच ही बणेने पन्चियां दे पंक ते पंकां ते रंग बड़े बातरतीवने मचली दी शकल मुनुख दे श्रीर देच एक एक नस दा अपनी थांदे ते होना बड़ी अगम्मी ती अदुती मर्यादा दी जलक सामने दिखाई दें दी साइव करने जितने जीवने इना जीवा देच छोटे ते वड़े उत्तम ते नेच उस दे हुकम दे मताबत में देख दिया उत्तम ते नेच हर पदारत अए हर वस्तू ते हर जीव देच ने पथरां दि चोँ संगे मरमर सब तो उत्तम है वैसे हीरावी को पथर है पत्थरां दी शिकर पत्थर वद तो वद अपनी बुलंदी नो छू सब़ाए तो ओ हीरे ही है पर इक आम पत्थर है आम तो ओ एक नीवा है एक उत्तम है प्रभू ने आप ही एं मरियादा बनाई ए पत्थर तो हीरा के में बनदा है मनुखदी समर्था तो परेदी गल है हीरे नू कोई पत्थर बनावे मनुखदे वस्दी गल ने पत्थर तो कोई हीरा बनावे मनुखदे वस्दी गल ने लेकन इतनी गल सपष्ट है पत्थरी हीरा हो जांगा है तो हीरा पत्थर दा उत्तम रूप है पत्थर पत्थरदानी मारूगी बनस्पती दे ज्ञात मारी है चंदन सिर्मोर है पिदा कोई मकाबला ने कि करवी है जान्ड है ऐसे द्रख्त ने कोई फुल ने फाल ने महक ने गुण ने और महक सुगंदी ते गुणनाल भरपूर खड़ा है चंदन ए उत्तम वस्तु ए उत्तम सुगंदी ए उत्तम उसदा रूप परीपूरण प्रमात्मादा बक्षिश कीता होया है फुला दिछ जाईए ते कमल दी अपनी दुनिया उन्ज अकदा भी फुल लोंगे गुलावदा अपना एक खास अस्थान है और अकदे फुलनों गुलावदे सामने रखिये ता करना पेंदा हे प्रभू तेरी बणी होई मर्यादा दे मताबक कोई अकदा फुल है कोई कमल दा फुल है कोई गुलावदा फुल है इसे तरीके दिनाल चोपाए जानवरां दे जात मारी है गव शेर हाथी की अग्ये जाप देने लेकन सूर है कुता है इती पच्छडे है किसे मनुखदी महमा बयान करनी होगे असी कह देने है इती गव वरग है इती शेर वरगा बहादर है लेकन किसे मनुखदी निखिदता करनी होगे ते कहना पेंदा इती सूर वरगा इती कुते वरगे तो चोपाए जानवरां देच कुछ नीमे ने कुछ उत्तम ने अतीव उत्तम ने पंचियां दी दुनिया देच जात मारी है तो उत्ते वी कुछ पंचि शिकरते कुजे ने जैसे के हंस है पवित्रता दी दुनिया देच इतना अग्य है कि किसे महापुर्ष संत दी तश्बी देनी होगे पंचियां देच ओं ते कहना पेंदा हंस वरगे को पंचियां दी दुनिया देच हंस सिर मोर है पर कुवे भी हैगे ने इल्ला भी हैगे ने ए नीच योन है पंचियां दी दुनिया देच इल्ला दी कुवे याँ दी गुर्णानिक देवजी माराज ने इल बार एक बड़ा सुन्दर ख्याल देता है फिर्दी फिर्दी दहदिसां जल पर बत बन राए जित्थे डिट्था मिर्थ को इल बहेठी लाए इल पहाडां ते उड़ रही है द्रियावां ते उड़ रही है सुन्दर बगीचियां देते उड़ारियां ला रही है महला दो तेवी उड़ रही है कोई थाँ उसनों पसंद नहीं आई एक थाँ ते मुरदार पे है उनों वेख के एकदम थल ले आगे इतनी उच्ची उड़ दी है पर दृष्टी बड़ी नहीं दृष्टी बहुत नहीं इस दी उच्ची प्रवाजनों वेख के इदी दृष्टी उच्ची मन नहीं लेनी चाही इदी कई दफ़ा देखन दे चाया एक मनुख दे विचार बड़े उच्चे ने लाजमी नहीं उस दा किरदार उच्चा होगे उस दा आचार उच्चा होगे तो खैर पंचियां दी दुनिया दिच सब तो अग्गे है एहन्स पर सब तो निखिद है एकवाव ए इल्ग इसे तरीके नल कीडियां दे जात मारी है तो कीडा रेशम दा भी है पर कीडा बिष्टा दा भी है आखर कीड़े इने इक अपने अंद्रों रेशम नो जनम देंदा है किसे नंगे दा तानवी टाक देंदा है पर एक ऐसा है उन्हों छोईए तो छूंदियां या प्रवित्तर हो जाओंगे अलांके ओ भी कीडा है एक बिष्टा दा कीडा है एक रेशम दा कीडा है खुकमी उत्तम नीच उस्दे बने होए खुकम दे मताब कोई उत्तम है कोई नीच इसे तरीके नलसी धरती देखने है किसे किसे ठांदी धरती बड़ी उत्तम है उपजाओ है पर कोई तरती अनंत काल तो बंजर पहिए गासदा-दाना भी नी पैदा होंगा तेनका भी नी जन्म दा उजड़ी पईए मरू थल है पर किद्रे सब्जाजार है तो धरती किद्रे उत्तम है किद्रे नीमी है ते हुन आज आईए मनुख दी दुनिया देच मनुखा देचों भी कुछ मनुख अती उत्तम ने कुछ नीच ने कुछ बहुत नीवे न तो साहिव के नने उस दी बणी होई मर्यादा दे मताबक कोई उत्तम है कोई नीवा है किसे दा रंग काला है तो उन लख कोशिश करे ए चिट्टा नहीं हो सब्या रंग भी प्रभू तो मिल दा है नक्षो निगार भी प्रभू तो मिल देने जो कुछ उस तो मिले है उन्हों खिडे में थे तसलीम करन ना लही सुख है सकून है तो साहिव के नने हुकमी उत्तम नीच है हुकम लिखे दुखे सुख पाईए लिखे हुए हुकम दे मताबक ही कोई दुख भोगदा है कोई सुख भोगदा है कोई मर्यादा दी उलंगना करके दुख भोग लेंगे कोई मर्यादा दी पालना करके सुख भोग लेंगे लेकिन मर्यादा दी उलंगना करन दी समर्था मनुख नो उसने देती है एवी उस दाई का हुकम है मर्यादा दी पालना मनुख कर सकता है एवी उस दाई का हुकम है एवी उस दी बनाई होई मर्यादा तो सहिव के दिन प्रभू दी बनाई होई मर्यादा दे विच कोई दुखी है कोई सुखी है एकना हुकमी बक्षिस एक हुकमी सदा भवाईए एकना ते उस हुकमी दी हुकम द्वारा बक्षिस होगे रह्मत होगे अपने चर्नाच थां दिती नेचलवासा मिल गया पर एक हुकमी सदा भवाईए एक बने होई हुकम दे मुताबक सदाई भटक दे रेने सदी भी भठग बे रेंदें जम जम मरे मरे फिर जम ने बहुत सजाय पया बेस लम लंबी यात्रा दिछ पय रेंदेinguém जम बे रेंदें ने मर दे रेंदे हमेशा भुआईए भुआईए भुआलि भाव चक्कर दिछ जित्तों चले यसी मुड़ के फिर उते आया जनम होया सी मरे आया है फिर जनम होया तो जनम तो चले आया सी फिर जनम ते आगिया जनम तो चले आया सी फिर जनम ते आगिया इसे नो कहिनन जनम मरन दा चक्कर जनम होया सी ते हुन मर गया है ते मुड़के फिर जनम ना आवे चक्कर चो निकल गए अगर फिर जनम हो गया है तो जित्वों चले आसी ते फिर उत्ते ही आगया तो जनम मरन एक वर्तुल है एक चक्कर है इस दे चो मनुख निकल सके प्रभू ने मर्यादा बढाई गए उस दे हुकम नो मन लेना, खिड़े मत्य तसलीम कर लेना, मर्यादा दी पालना करना, मनुख चक्कर दे चोने कर जानता है तो साहिब करने एक ना आदे उत्ते है प्रभू अपनी बख्षिश कर देंदा है अपने चरना दे थां बख्षदा है एक उस दे बनाये हुए हुकम दे मताबक हमेशा ही चक्कर देच पाए रेने, जम दे रेने, मर्दे रेने एक हुकमी सदा भुआई है हुकमे अंदर सब को बाहर हुकम ना कोई मच्छी जल देच जित्थे तक चाय कलोल कर सकती है द्रियादे एक किनारे तो लेके, दूसरे किनारे तक भी जा सकती है लेकन मच्छी ए आखे, मैं द्रियादे तो बाहर निकल के घुमना पिरना है नहीं, ऐसा हो नहीं कर सकती है प्रभू ने जो मर्यादा बढाई है मनुख उस दी मर्यादा देच ही रह कही सब कुछ कर सकता है उस तो बाहर ने जो ताकत, जो समर्था, जो वेकन दी शक्ती, बोलन दी शक्ती, सोचन दी शक्ती, चलन दी शक्ती और कर्ण दी शक्ति जो पूर्ण प्रमात्मा ने दे रिती है इस दा कुछ भी मनुख उपयोग कर सकता है जिस पासे नदी आ रही है उस पासे मच्छली जा सकती है दूसरे पासे जा सकती है एक तटते जा सकती है दूसरे तटते जा सकती है मनुख शुब करम कर सकदा है अशुब करम कर सकदा है अच्छा कर सकदा है बुरा कर सकदा है लेकिन उस दी बनाई होई मर्यादा दिछ ही सब कुछ हो सकेगा उस दी दित्ती होई समर्था दिछ ही सब कुछ हो सकेगा सागर दे चों बार निकल के मचली कुछ भी नहीं कर सकती मनुख जो कुछ भी कर रहे है उस हुकमी दे हुकम दे ची कर रहे है उस दे हुकम तो असी बार नहीं है आकाश ने सारे नो अपने मिच घेरे आए असी सारे आकाश दे चाँ असी सारे प्रमात मांगे चाँ हाँ मचली नो पुलेखा हो जानगा है कई दफ़ा मच्छी मच्छी तो जरूर पुछ दिये सागर के थे है बड़ा ना सुने है सागर दा बड़ी मेमा सुनी है सागर दी लोग की उसनों रतना कर कें देने रतनादी खान के इंदेने सागर है किते मच्छी ते मच्छी है मुनुखवी पुछदाए प्रमात्मा है किते पीश्वर है किते प्रमात्मा किते है एप्रशन ऐसा है जैसे कोई मच्छली आखे सागर है किते समंदर है किते इन्नों कौन आखे तो प्रमातमा दे विच्चि है, तो सागर दे विच्चि है, बन्दे नुः कौन दसे? तो प्रमातमा दे अंदर है, तो प्रमातमा दे विच्च ही सब कुछ कर रहे हैं। जैसे मच्ची मच्ची नो खा रही है तो सागर दे विच ही खा रही है जैसे मच्ची मच्ची दी पालना कर रही है तो सागर दे विच ही कर रही है कोई मनुख परुबकार कर रहे है तो परमातमा दे विच कर रहे है कोई मनुक दुराचार कर रहे है तो प्रमातमा देविच ही कर रहे है हुकमें अंदर सब को बाहरे हुकम ना कोई दरसल इस पंग्ती नो समझन नहीं दिमाग देते बहुत जोर देना पहेगा हुकम देच सब कुछ है भाव सागर्देच ही मच्ची दा जीवना दे कल जीड़ी है वो इतनी और सागर्देच मच्ची सब कुछ कर रहे है गंद भी सोच रहे है बच्चेयां दी पालना भी कर रहे है छोटे छोटे बच्चेयां नो खा भी रहे है अनर्थ भी कर रहे है आर्थ भी कर रही है मनुख जो कुछ भी कर रही है इस समझ आंढिये इसनों जिसनों पर्मातमादा बोद हो जा है इस तरहां दा मनुख है इस राजते रहसनों समझ के परमअनंद दी दुनिया देचा अठहे पैर रुभया रहें दै तो सद्गुर्ण कह रहे ने हुकमें अंदर सब को बाहर हुकम ना कोई रेत दे जर्रे तो लेके सूरज तक कीडी तो लेके हाथी तक सब कुछ हुकम देचे सब कुछ प्रबू देचे सब कुछ उस दी बढाई होई मर्यादा देविच है उन सब कुछ दा प्रमान है नानक हुकमे जेवुझए तो हो मैं कहे ना कोई सद्गुर्ण केन ने इस हुकम दीजे किदरे बन्दे नु समझ आ जाया ता मनुख़दा करता भाव खो जाएगा और ने यह नहीं आखेगा में भी करता में हां हाँ मैं कहे ना कोई फिर किसे ने हंकार नहीं करना मैं भी हाँ ऐसा फिर किसे ने कुछ नहीं कहना फिर कि हार एक ने कहना जो कुछ है सागर है सागर सड़ा जीवन है सागर तो ही सड़ा जनम है सागर देच ही सारा सड़ा मरन है जो कुछ भी है सागरी ही है पर जिस्दा बोध ना वे ता फिर मनुक आहंग भाव दिछ जीवगा है मैं जी रहे हैं अपने प्रवार दिछ मैं शुब कर्म कर रहे हैं मैं दान कर रहे हैं मैं पुन कर रहे हैं मैं शुब कर रहे हैं मैं अशुब कर रहे हैं मैं देच जीवना अधर्म है तूँ देच जीवना धर्म है जिदा मैं मिट गया वो धर्मी है जिस देंदरों तूँ मिट गया वो अधर्मी है जिदा हर वक्त मैं देबोद देच जीवना है संसारी है जिदा तूँ देबोद देच जीवना है बस ओही पगत है ओही तहारमक है तूँ है तूँ है तूँ है तूँ है गुर्गोबन सिंग जी महराज दी रसना तो जद वाक निकले तूँ ही पाइमनी सिंग लिख रहे तो ही तो ही तो ही एही बोली गए जैसे गुरुनानिक देवजी माराईदी रसना तो निकले असी तकड़ी तोल दें हो यां तेरा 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 ऐसे तेरे भाव दिछ लीन होए मेरा भावी खो गया नहीं मिट गया पिज़ तेरा भावी रह जाए मेरा मिट जाए बसे धर्म भी शिकरतानू मनुक ने छो लेया पिज़िते तेरा ही मिट जाए मेरा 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 जितना मेरा मेरा वद्दा है उतना दुख वद्दा है जितना तेरा तेरा वद्दा है उतनिया बर्कतां वद्दियाने उतना सुख सद्गुर्दा फ्रमानुई है जब लग मेरी मेरी करे तब लग काज एक नहीं सरे जब मेरी मेरी मिट जाए तब प्रबकाज सवारे जित्थे मैं मिट जांदा है उत्थे फिर तूंदा जनम हुंदा है भगत कवीर केंदे ने तूं तूं करता तूं भया मुझ में रहा नहूं जब आपा परका मिट गया जट देखां तत तूं किसे उर्दू दे शायर ने इस संबन देच एक बड़ी संदर कालपनिक गल अपने शेर देच कतन कीती है बकरे दी बोली है मैं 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 बकरा मैं मैं देच जिन देच जितना संसार देच बकरा जबा कीता जन देच शायद ही कोई होर जानवर कीता जन देच क्योंकर मैंनू ते जबा करना ही पैगा मैंनू पुद्रत नहीं परवान कर दी मैंनू नहीं कबोल कर दी उस शार केंदा फखर बकरे ने किया बस मेरे सिवा कोई नहीं मैं ही मैं हूँ बस जहां में दूसरा कोई नहीं जब ना मैं मैं तरक की बेजरब बेबाक ने फेर दी तब जल के गर्दन पर छुरी कसाब ने गोस्त हड़ी जो था चमला जो था जिसमे जार में कुछ लुटा कुछ टिस गया कुछ बिक गया बाजार में रह ग ईंत आत फिकत मैं मैं मनाने के लिए ले गया नदाफ से धुनकी बनाने के लिए जरब की सोटों की जिस दम तांत घबराने लगी कि मैं के बदले तों ही तों की बस सदा आने लगी। जिस दिन मैं मिटदा है, उसे दिन ही तूंदा जनम होगा। तूं पूजया जनदा है। तूं सदीवी है तूं अमर है तूं सच है तूं सुन्दर है मैं ते काल देच हैं मैं करूप हैं मैं ते दुख हैं मैं ते अग्यान हैं मैं मैं करणवाला अग्यान देच जींदा है मैं मैं करणवाला दुख देच जींदा है में में करनवाला चिंता दिस चींदाया तूं तूं करनवाला और तूं हो जानवाला परम अनंदा रूप बन जानदाया साइब कननाने को हुकमे जे बुझे ताहों मैं कहे ना कोई जिसनू हुकम दी समझ पैजाया फिर उत्थे आहंग भाव मैं हाँ ए भाव मिट जानदाया सड़ा जनम हो गया है सब कुछ हो रहे है सड़ी चाहत नहीं सी असी अपनी चाहत दे मताबक माँ बाप नहीं चुने हो गया है जनम अपनी चाहत दे मताबक अपना रंग रूप नहीं चुने अपनी चाहत दे मताबक नक्षो निगार नहीं चुने किसे ने दे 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 ले उस सब कुछ हो रहे है जिसने दे देता है जो कुछ दे देता है एनू कबूल कर ले एनू परवान कर ले जिड़ा आखे ए मा मैंनू कबूल नहीं ए प्यो मैंनू कबूल नहीं पर इनु कौन दसे, मां ते बाप नू तू कबूल कर सकें, तू प्रवान कर सकें, तू चुण सकें, इस तरह दी चनोती ते ते नू दिती नहीं गए, ये ते हक ते नू दिता ही नहीं गए, सब कुछ हो रहे हैं, उस पर ही पूरन पर आत्मा तो हो रहे हैं, इस गल्दी समझ आउदे आई, अहंग भाव मिट जानदा है, वे जिस तरह मैंनू माँबाप मिले ने, जिस तरह मैंनू तन मिले है, इसी तरह जगर दे सब कुछ हो रहे है, पीता नहीं जा रहे है, समझ आउदे आई, मनुख परम बिश्राम दे चला जानदा है, समझ आउदे आई, जन पुछदे ने, तु टहनावी चाननाए के नहीं, रब साथों ने पुछदा तु मरणावी चाननाए के नहीं, एते जोर ना जीवन, मर ना जोर, यह जनम मरन हमरे वसनाए, यह त शड़े वसदे चाने, संसार दे इस सब तो वड़ियां दो घट नावाने जनम पे मरन जद ए बंदे तेरे हाथे च नहीं अगर जनम मनुख दे अपने हाथ दे चोंदा तो फिर इसने अपनी मर्जी दी चोंड करनी सी इने फिर दुखी नहीं होना सी ये मा मैंनू नहीं चाहिदी सी ते शायद मनुख ने मरना ही नहीं सी ते जनम ते मरन मनुख दे हाथ दे च नहीं ते जद इतनी वड़बी कटना पुर्ख तेरे हाथ दे च नहीं तो तुई कबूल कर ले मेरे हाथ दे च है यी नहीं कुछ सद कुछ तेरे हाथ दे च है इस गल्दी समझ आउने आई सद्गुर केंदेने मनुक दा अहंग भाव मिट जानदा है नामिक हुक में जे बुझे तो हो मैं कहे ना कोई तू सच है मैं चूट हाँ मैं दे मिट दिया जूट मिट जानदा है मैं दे मिट दिया मनुक सच दी मूरती हो जानदा है जो सचैयारा हो ये किउ कूडे तुटे पाल, केमें सचैयार बढ़ियें? ते किमें कूड़ दी कंद तुटे, कूड़ दी कंद, मैंदी कंद, सचयार होणा मिचली नउना। ए मैंधी कंध के में तुपते जूट दी कंध के में तुपते इस गल्नो समझना है कि सब कुछ हो रहे है कीता नहीं जा रहा और इस गल्धी समझ आम दें खुदि रस्ना तो इक पंति निकलेगी खुपमें अंदर सब को बाहर हुकम न तोए नानक हुक में जे बुझे काहों में कहे ना को